Hi, this is Vidya Balan, and you're watching Expose India.
Uttar Pradesh की योगी सरकार के प्रेजेंटेशन का आज आखिरी दिन है। इस आखिरी दिन में होमगार्ड के स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री अनिल राजभर जी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। हम पूछेंगे उन्होंने अपने विभाग के क्या कार्य योजनाएं मुख्यमंत्री के सामने रखी हैं और उन पर क्या अभी तक कार्रवाई होगी। मंत्री जी, ये बताइए कि विभागीय जो आपने अपनी समीक्षा बैठक थी उसमें क्या योजनाएं, कार्य कार्य योजना क्या मुख्यमंत्री जी के सामने रखी है?
सबसे पहले तो हमारे विभाग के अंदर जो सबसे बड़ी समस्या है वो जवानों की ड्यूटी की है समस्या, और उसमें हम लोगों ने कार्यक्रम बनाया है। जो प्रदेश की अन्य संस्थाएं हैं जो प्राइवेट सिक्योरिटी ले रही हैं, हमने श्रद्धेय मुख्यमंत्री जी से भी निवेदन किया है, प्रस्ताव बना के भी ले जा रहे हैं उनके पास। वहां पे अगर हमारे लोगों को अवसर मिले, मिलना चाहिए, इसलिए कि हमारे पास वर्दी भी है, हमारे पास असलहा भी है, हमारे लोग ट्रेंड हैं, इनको अवसर मिलना चाहिए। अगर सरकारी संस्थाएं हमारे होमगार्ड को मौका देंगी अपने यहाँ तो ये समस्या खत्म हो सकती है। दूसरी बात, अभी पुलिस को अस्सी हजार जवानों की जरूरत है तत्काल, तुरंत। अगर नई भर्ती भी होती है तो उनकी भर्ती की जो प्रक्रिया है, उनकी जो ट्रेनिंग की प्रक्रिया है, वो बाहर आते आते उनको कम से कम दो साल लगेगा। अब पच्चीस हजार हमारे लोग बैठे हुए हैं, तो ये पच्चीस हजार लोगों को तुरंत रोजगार मिलेगा, ड्यूटी की समस्या खत्म हो जाएगी और पुलिस विभाग की भी समस्या खत्म हो जाएगी। तो इस तरह का प्रस्ताव लेके जा रहे हैं। तो हमारे विभाग का जो सबसे बड़ी जो समस्या है ड्यूटी की, वो खत्म हो जाएगी। और दूसरा जो उनके आधुनिकीकरण का सवाल है। अभी होमगार्ड शब्द आते ही एक विचित्र टाइप की एक तस्वीर बनती है। चौदह साल में लोगों ने इसको एकदम खराब कर रखा है। संगठित वातावरण, संगठित भ्रष्टाचार का वातावरण चारों तरफ यहाँ पे रहा है चौदह साल में। अब इसको हम लोग ठीक कर रहे हैं। अभी हम लोगों ने करीब नब्बे के आसपास इंसास जो हमारा आधुनिक असलहा है, राइफल है, उसको मंगवाया है। उसके जवानों की ट्रेनिंग भी इस महीने के आखिरी में आते आते शुरू होने वाली है। और आगे भी हम लोगों की योजना है कि इंसास राइफल और आवे। और दूसरी जो एक राइफल पीएससी लेकर चलती थी, पीएससी के जवान लेकर चलते थे, वो रख ली गई है। हमारा प्रयास है कि वो असलहा भी, वो राइफल भी हमारे जवान को मिल जाए। तो अभी वो जो लेकर चल रहे हैं वो काफ़ी वजनी और काफ़ी पुराना असलहा है।
तो उसके जगह जो पीएससी का राइफल की राइफल रख दी गई है, वो राइफल इनको मिल जाए और इंसास भी विभाग में उनके भी ट्रेंड होकर हमारे जवान उसको भी लेकर चलें, समाज की सेवा कर सके, इस तरह का हम लोगों ने प्रस्ताव बनाया।
मंत्री जी, आपकी जो विधानसभा है वो प्रधानमंत्री जी के एकदम बगल से समझ लीजिए लगी हुई है और एक नक्सल प्रभावित इलाका है, उससे उससे वहाँ की जो लोकल चुनौतियाँ हैं उससे कैसे निपटेंगे? हालिया अभी जो एक हमला हुआ है, जो हमारे 26 जवान शहीद हुए हैं, उसमें दो उत्तर प्रदेश के भी हैं, उन चुनौतियों से कैसे निपटेगा आपका होमगार्ड विभाग?
देखिए, हम लोगों को हमारा गृह जनपद चंदौली है, कार्य क्षेत्र बनारस है। वो जो समस्या है काफी दिन से वहाँ के लोग उससे उसका सामना कर रहे हैं, उसमें चढ़ाव उतार आता रहता है। हम लोग जो महसूस किए हैं कि वहाँ का जो जवान है, वहाँ के जो गरीब जातियाँ हैं जो जंगलों में रहती हैं, उनके अंदर एक चेतना पैदा करने की जरूरत है। उन्हीं को वो गुमराह करते हैं, उन्हीं के यहाँ शरण लेते हैं, उन्हीं के यहाँ खाना खाते हैं। वो जिस दिन उनका सहयोग करना बंद कर देंगे उसी दिन नक्सलवाद हमारे इलाके से खत्म हो जाएगा। तो पहले तो हम लोगों के सामने ये चुनौती है कि उनको कैसे मुख्य धारा से जोड़ें और विकास के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है। तो वहां पर एक ऐसा वहां माहौल का हम लोग निर्माण कर सकें, वहां का जो जवान है, नौजवान है, हमारे जो गरीब जातियों से हैं, हमारे कोल हैं, गोंड हैं, खरवार हैं, ये जो छोटी छोटी जातियां हैं, उनके बीच में जाकर उनके माहौल, उनके अंदर माहौल बनाना और उनके जो नौजवान हैं, नए लड़के हैं, नए उम्र के, अब जैसे बहुत अच्छा प्रयास किया है वहां हमारे पुलिस के अधिकारियों ने कि नए उम्र के नौजवानों को जो ये प्रांतीय रक्षक दल है, जिसको पीआरडी आप कहते हैं, उसके तहत उस विभाग को माध्यम बनाकर वहां के लोगों को ट्रेंड करने का काम वहां चल रहा है। वो ट्रेंड है, करीब 2000 लोगों, 2000 नौजवानों को ट्रेंड किया जा चुका है। अब हम लोगों का प्रयास है कि उनको हम लोग उचित अवसर दें ताकि उनका मनोबल बढ़ सके, वो भी मुख्य धारा से जुड़ सकें।
अब बात ये आती है कि जो होमगार्ड विभाग है उसमें भ्रष्टाचार भी काफ़ी नीचे तक जड़ें जमा चुका है और ये भ्रष्टाचार काफ़ी ऊपर भी पहुंचता दिख रहा है। जो वर्दी के पैमाने हैं वो प्रक्रिया क्या है, इनमें कितने साल में एक वर्दी मिलती है, क्या है, क्या उसका कुछ जानकारी?
नहीं, साल में एक बार वर्दी की खरीद होती है। पिछले दो वित्तीय वर्षों में वर्दी की खरीद नहीं हुई। मैं उसकी जांच करा रहा हूं कि क्यों नहीं खरीद हुई। खरीद नहीं हुई तो उसके जिम्मेदार लोग कौन हैं। जो लोग भी जिम्मेदार होंगे निश्चित तौर पे उनके खिलाफ कार्रवाई कराएंगे और अगली बार समय से वर्दी की खरीद हो, होगी ताकि हमारे जवानों को मिल सके। प्रक्रिया वही है जो पुलिस के पास है।
कई होमगार्डों का ये दावा है, जो ऑफ कैमरा भी ये कहते हैं कि हमें पंद्रह सालों से वर्दी नहीं मिली है और इसमें इसके जो मद में जो पैसा आता है वो अधिकारियों की जेब में चला जाता है। इस पर क्या कोई कमेटी बैठाने की योजना?
सब विषय की जांच करा रहे हैं हम।
आगे से ऐसा आपको सुनने को नहीं मिलेगा।
ये विभाग माना जाता है कि बहुत ही आम एक छोटा सा विभाग है, लेकिन फिर भी अगर इसकी सहभागिता देखी जाए तो हर राजधानी के हर चौराहों पे या बड़े शहरों के हर चौराहों पे होमगार्ड अपनी ड्यूटी निभाती नहीं, लेकिन उनकी जो वेतन विसंगतियां हैं उनमें भी काफ़ी कमियां हैं, उसे कैसे दूर करेंगे?
उस प्रस्ताव को भी बना रहे हैं और हम लोगों का प्रयास है, श्रद्धेय मुख्यमंत्री जी ने भी आश्वासन दिया है कि नहीं, जितना भी संभव हो सकेगा हम उनका मनोबल बढ़ाएंगे। और अभी बिहार में 400 मिल रहा है उनको, और, और भी उत्तराखंड में भी हमसे ज़्यादा मिल रहा है, और हमसे ज़्यादा दिल्ली में भी मिल रहा है, कई प्रदेशों में पुलिस के बराबर उनको मिल रहा है। तो हम लोग भी धीरे धीरे उनका, उनकी मांग जायज़ है और उसमें भी हम लोग धीरे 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 उनकी मांग को मांगे, मा, मानेंगे भी और उनको बढ़ाने का भी प्रक्रिया चल रही है।
तो ये थे हमारे साथ होमगार्ड राज्य मंत्री अनिल राजभर साहब, जिन्होंने बताया कि हमारे विभाग में कई ऐसे बड़े बदलाव होने जा रहे हैं जो होमगार्ड कर्मियों को पुलिस के समान वेतन और पुलिस में ही समायोजित किया जाने की एक बड़ी प्रक्रिया भी जल्द ही शुरू की जाएगी। कैमरा पर्सन देशराज तिवारी के साथ मैं विजय त्रिपाठी, Expose India, लखनऊ।
नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। This is Vivek Oberoi and you're watching Expose India.